Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.
Purvanchal की सबसे हॉट सीट मऊ सदर बाहुबली विधायक Mukhtar Ansari के नाम से हमेशा चर्चा में बनी रहती है। दो दशकों से अधिक समय से इस सीट पर कब्जा जमाए Mukhtar Ansari को उनके गढ़ में दलों की चुनौती दे पाना काफ़ी मुश्किल रहता है। जेल से जीतते आ रहे बाहुबली को हरा पाना दलों के लिए कड़ी चुनौती है। अब विधानसभा चुनाव 2022 के चुनाव में मुख्तार के किले में फिर सेंधमारी करने का प्रयास किया जा रहा है, जिसके लिए तमाम दावेदार लखनऊ में जमे हुए हैं, जिनकी मुख्तार के गढ़ माने जाने वाले मऊ सदर पर खास नजर भी है। मऊ की सदर सीट गवाह है उस मिथक के टूटने का, जिसमें यह कहा जाता था कि यहाँ से कोई भी विधायक दोबारा चुनाव नहीं चुना जाता है, दोबारा नहीं चुना जाता, और इस मिथक को तोड़ा पूर्वांचल में गाजीपुर के मूल निवासी बाहुबली विधायक Mukhtar Ansari ने। उन्नीस सौ छियानवे में मऊ सदर सीट से पहली बार विधायक बने Mukhtar Ansari ने लगातार दो दशकों से अधिक समय तक इस सदर सीट पर अपना कब्जा बरकरार रखा। इस सदर सीट पर मुख्तार के तिलिस्म का जादू इस कदर है कि सभी पार्टियां अभी तक इस तिलिस्म को तोड़ने में नाकाम रही हैं। इस सीट पर मुख्तार का प्रभाव कुछ इस कदर है कि वो निर्दलीय भी लड़ जाए तब भी उनकी जीत सुनिश्चित मानी जाती है। लोगों का ऐसा मानना है कि Mukhtar Ansari किसी पार्टी के मोहताज नहीं हैं। Mukhtar Ansari 1996 में बसपा के प्रत्याशी के रूप में मऊ सदर से पहली बार चुनाव में उतरे और पहली बार ही मऊ की जनता ने उन्हें हाथों हाथ लिया और वह मऊ सदर से विधायक चुन लिए गए। इसके बाद Mukhtar Ansari ने कभी मुड़कर नहीं देखा। साल दो हज़ार दो हो, सात हो इसी सीट से निर्दलीय चुनाव लड़े और विजयी रहे। 2010 में Mukhtar Ansari ने कौमी एकता दल का गठन किया और 2012 में कौमी एकता दल से चुनाव में उतरे और जीत हासिल की। 2017 के विधानसभा चुनाव में Mukhtar Ansari एक बार फिर बसपा के टिकट पर मैदान में उतरे और भाजपा और सुभाषपा के मजबूत घेराबंदी के बावजूद अपने किलों को बचाने में कामयाब रहे। लगातार पांच बार मऊ की सदर सीट से विधायक रहे Mukhtar Ansari अब तक इस सीट से अजेय हैं और यह सीट उनका गढ़ माना जाता है। कहते हैं कि Mukhtar Ansari का प्रभाव पूर्वांचल के लगभग दर्जन भर विधानसभा सीटों पर है, लेकिन 2017 में भाजपा की योगी के बनने के बाद लगातार सरकार के निशाने पर Mukhtar Ansari और उनके समर्थक रहे। सरकार ने मुख्तार और उनके समर्थकों पर कार्रवाई करते हुए उनके करोड़ों की संपत्तियों को या तो ध्वस्त कर दिया या कुर्क कर लिया। सरकार ने अपने ताबड़तोड़ कार्यवाही से मुख्तार के दबदबे को कम करने की कोशिश की है। कहते हैं कि बाबा का बुलडोजर सबसे ज्यादा Mukhtar Ansari के ऊपर ही चला। लोगों के मन में भी यह संदेह उठने लगा था कि क्या इतनी कार्यवाहियों के बावजूद Mukhtar Ansari इस बार अपने अवैध किले को बचाने में सफल होंगे। हालांकि बसपा ने मुख्तार से किनारा कर लिया। सपा और सुभाषपा के गठबंधन के बाद Mukhtar Ansari निर्दल लड़ेंगे या सुभाषपा के टिकट पर या फिर समाजवादी पार्टी के टिकट पर, यह तय होना बाकी है। लेकिन इतना तो तय है कि मुख्तार को उनके इस गढ़ में चुनौती दे पाना दलों के लिए जो है टेढ़ी खीर की तरह है। पिछले डेढ़ दशकों से लगातार जेल में बंद मुख्तार के दबदबे का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि जेल में बंद होने के बावजूद भी वह लगातार यहाँ से विधायक चुन लिए जाते हैं। जिस प्रकार Mukhtar Ansari के समर्थक जमीनी स्तर पर मुख्तार का समर्थन करते हैं और लगातार उन्नीस सौ छियानवे से अब तक उनको अजेय विधायक के रूप में सदर सीट से चुनते आ रहे हैं, इससे इस बात का कयास लगाया जा रहा है कि इस बार भी मुख्तार के किले को भेद पाना काफी कठिन है। हालांकि Mukhtar Ansari के किले में सेंधमारी के लिए सभी दलों के नेताओं की अपनी अपनी दावेदारी है। भाजपा के कई नेता मऊ सदर से टिकट पाने के लिए लगातार लखनऊ में डेरा डाले हुए हैं। भाजपा के दावेदारों में सबसे पहला नाम अशोक सिंह का आ रहा है। अशोक सिंह Mukhtar Ansari के खिलाफ हत्या के केस में मुख्य गवाह भी हैं। भाजपा के अन्य दावेदारों में पश्चिम बंगाल की युवा मोर्चा के प्रभारी शक्ति सिंह है। भाजपा के जिला अध्यक्ष प्रवीण गुप्ता, बजरंगी सिंह बज्जू, जिला मंत्री सुनील यादव, कल्पनाथ राय की पुत्र वधु सीता राय, विजय प्रताप सिंह और त्रिवेणी वर्मा भी शामिल है। भाजपा से घोषित विधायक राज्य विजय राजभर भी इस पर दावेदारी ठोकने का प्रयास कर रहे हैं। वहीं बसपा ने सदर सीट से अपने प्रदेश अध्यक्ष भीम राजभर को मुख्तार के खिलाफ मैदान में उतार दिया है। भीम राजभर Mukhtar Ansari के खिलाफ इस सीट से पहली बार मैदान में उतर चुके हैं, पहले भी मैदान में उतर चुके हैं उनके साथ। बताते चले कि मऊ सदर सीट पर अंतिम चरण में सात मार्च को मतदान होना है और सभी पार्टियां मुख्तार के किलों को ध्वस्त करने के लिए तैयारियों में जुट गई है। अब देखना यह हो दिलचस्प होगा कि मुस्लिम बाहुल्य इस सीट पर जहां अनुसूचित जाति के अलावा ब्राह्मण, क्षत्रिय, राजभर और चौहान मतदाता भी निर्णायक साबित होते हैं। इस बार विधानसभा चुनाव दो हज़ार बाईस में सात मार्च को ऊंट किस करवट लेगा। क्या इस बार भी Mukhtar Ansari अजेय रहेंगे या उनका किला ध्वस्त होगा, यह तो दस मार्च को आने वाले विधानसभा चुनाव के नतीजे सामने आने के बाद ही पता चल सकेगा। फिलहाल मुकाबला काफी कांटे का है। न्यूज रूम से NewsLIVE की रिपोर्ट।
Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.